Hello and welcome friends. दोस्तों आपका स्वागत है। In this video we will learn about the constitutional monarchy system that was established in France during French Revolution. इस वीडियो में हम French Revolution के दौरान फ्रांस में जो Constitutional Monarchy सिस्टम स्टैब्लिश हुई थी उसके बारे में पढ़ेंगे। इस सिस्टम के द्वारा मोनार्क के पावर को लिमिट किया गया और कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे कानून और सिस्टम से फ्रांस को गवर्न किया गया। आइए फ्रांस के Constitutional Monarchy सिस्टम को समझते हैं। सरकार के सारे पावर्स को तीन अंगों में बांटा गया। यह अंग थे जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर। अब समझते हैं वोट देने के लिए कौन-कौन एलिजिबल था और इलेक्शन का प्रोसेस क्या था। पिक्चर के सबसे निचले भाग में उन लोगों के बारे में लिखा है जो वोट देने के लिए एलिजिबल नहीं थे, जिसे पैसिव सिटीजन्स कहा जाता था। इसमें वह मेन आते थे जो कोई टैक्स नहीं देते थे, जिनकी जनसंख्या 30 लाख थी। साथ ही इसमें सारे वुमेन एंड चिल्ड्रन आते थे और वह मेन भी आते थे जिनकी उम्र 25 साल से कम थी। यानी वोट कौन दे सकता था? जिस मैन की उम्र 25 साल से ज़्यादा हो और जिसने कम से कम अपने तीन दिन के वेज के बराबर टैक्स दिया हो, वही वोट देने के लिए एलिजिबल था। तो हम देख सकते हैं कि 280 लाख लोगों में से सिर्फ 40 लाख लोगों को वोट देने का अधिकार था। अब आइए जानते हैं इलेक्शन प्रोसेस को। यह 40 लाख लोग दो तरह की वोटिंग करते थे। पहले यह एक जज को डायरेक्टली चुनते थे और फिर यही लोग पचास हजार मेन को चुनते थे जिनको इलेक्टर्स कहा जाता था। यह पचास हजार इलेक्टर्स उसके बाद नेशनल असेंबली के 745 मेंबर्स को चुनते थे। नेशनल असेंबली के 745 मेंबर्स मोनार्क को कंट्रोल करते थे और मिनिस्टर्स को भी कंट्रोल करते थे। यह मिनिस्टर्स नेशनल असेंबली के ही होते थे जो मेन डिसीजन मेकर्स होते थे।
राजा के पास वीटो पावर था। वीटो पावर ऐसा पावर होता है जिसकी बदौलत किसी भी कानून को बिना किसी की अप्रूवल के या तो लागू किया जा सकता है या फिर नकारा जा सकता है। ऐसा लगता नहीं है कि मोनार्क ऐसी सिचुएशन में था कि वह वीटो पावर का इस्तेमाल कर सके। तो यह था in short constitutional monarchy system. So friends, thank you very much for watching this video.